हेलो दोस्तो मैं हूँ पपू और आप देखरें मेरा YouTube चनल पपू Electrical Tips दोस्तो आज की इस वीडियो में देखेंगे जानाइँगे कि नेपाल में हाऊस वाइरिंग कैसे किया याता है कैसे वहां का switchboard होता है कैसे वहां का switch circuit होता है और कैसे वह दिखता है कैसे उसका model होता है तो दोस्तों बने रहे हैं हमारे साथ इस वीडियो में अंद तक एक request कि अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो कि पर मेरे चैनल को subscribe किजिए like किजिए और comment जरूर किजिए तो चलिए द दोस्तों यह देखिए आपको दिखा तो यह है power circuit में देखिए पुरा fix में दोस्तों तू मोडल में आता है कि देखिए 10 switch है इसमें 10 switch board बोला जाता है इसको एक दो तीन चार पाँई 267 आठ नौ दोस्तों यह चार मोडल के मेतल वक्स में किजिए या इंभी चार मोडल के में नहीं इस तरीके से नेपाल का बोड आता है दोस्तों बहुत ही छोटा साइज होता है इसका देखे चार मोडल में आपको आज आएगा पूरा 12 मोडल में जितना स्विच शोटिट आता है इंडिया में मोडल में उतना स्विच आप चार मोडल में यहाँ पर मिल जाता है और दोस्तों इसमें एक है आप देख सकते हैं इसमें फिट हो जाता है इसमें फिट हो जाता है अलग साता है दोस्तों वह लगानी परती है स्विच भी बदल सकते आप इसमें देखे सारे फिट लेना और यह देखिए दो स्वीच है दोस्तों यह दो मोडल में आपको फिट हो जाएगा जाए तर दो मोडल और चार मोडल ही मिटल बॉक्स यहां लगता है हास वारिंग के लिए आप देख सकते यह चार स्वीच है एक सौकिट है तो चलिए देखते हैं इसको हम कनेक में धेशन किया जाता है विल-伏ल छोटा सबिख है दोस्तों इसमें आप द esse खास नहीं है जो हो को अब को अलाग तरीके से वारी नहीं होता है जैस आप नर्मल वारीग करते हैं आंगिया में बोड का वसे को इसको भी किया जाता है इस तरीके से आप पहले नीचे वाले स्वीच को दोनों को सिरीज कर देंगे देखिए यह चार मोडल मेटल बॉक्स में फिट होगा दोस्तों आपको बोला हूं कि यहाँ छे स्वीच एक सब्टेट रेगुलेटर इंडिगेटर सब आ जाता है और यहाँ से देखिए मजरão कर लेंगे यहाँ से कट करके नचे वाले स्वीच को हमने दोनों को सिरीज की है और यहाँ क्या करेंगे उपर वाले स्वीच को भी छिजी करेंगे फ्लेटर नेचे लिए जैसे आप वाइरिंग करते हैं दूसरे बोर्ड को किसी बोर्ड को उसी तरकी से इसका भी वाइरिंग करते हैं एक चीज धियान रखने की बात होगी दोस्तो तो आप वीडियो में बने रहें मेरे चनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो सब्सक्राइब कर दिजिए लाइक किजिए और कुछ भी जनकारी लेना होता हमें कमेंट जरूर कीजिए दोस्तों वीडियो को अंध तक देखिए पुरी जनकारी मिलेगी आपको मैंने काफी दिन बाद वीडियो अप्लेट कर रहा हूं क्योंकि मेरा कुछ प्रमलोग था इसकी वज़से नहीं हो पाया वर्ड चल रहा था लेकिन वीडियो नहीं बना पाए इसलिए आप लोगों से सभी सस्क्राइबर भायों से मैं शमा मांगता हूं और यह देखिए एश्ट्रावाय था इसको कटिंग कर दिये हैं अब देखिए अब यहां ध्यान लखने के बाद है दोस्तों कि 5-pin सोकिट जो हम लगाते हैं तो हम लोग जो मोडलर या जो भी हम इंडिया में लगाते हैं 5-pin सोकिट वो क्या तो के 5-pin के अंदर जाता है यहां क्या है दोस्तों यहां उल्टा है यहां राइड साइड दिया होता है तो सोकिट और लेफ्ट साइड दिया रहता है स्वीच इसमें क्या होता है कि जब आप फेज और नूट्रल का कनेक्शन करते हैं तो इसमें ध्यान रखने के बात होता है क करना इसमें कि दियान रखने के बाथ dat दिखिए कि हम यहाने यह इस वाले में लगाएंगे तो यहान दियान रखना की बात होता है इसमें नुटल यहां तो ये देखेया यहां फिस रहागा इसमय रहता है तो यह जो पलक लगाते है जो स्कुनल चलाते हैं तो उसमें राट से ही Hashtem एसलिए जो इन दोस्तोब्त का होता है इसलिए धियान तो कर देंगे कर देंगे के से इसमें ध्यान रखने के बात होते हैं दोस्तों आप जैक सकते ज्मेंट कितना छोटा है आप इसको खराब होने पर चेंज कर सकते हैं लेकिन चेंज करने के लिए बहुत प्रमलोह होते दोस्तों अजयल निकलता है तूछ भी सकता है पूर्ट तो क्या करते यहां लोग या तूच को फ्रम्लोह करते हैं नहीं करता है और क्या करते हैं यहां बता दूं तो सब लगा कर जो होता है तो करीब नेपाल का जो रेट है और 700-600 रुपया का आ जाता है तो इस तरीके से देखे हमने वहाँ कनेक्शन कर दिया है और यहां देखे दोस्तों यह डम्मी है यहां फैन रेगुलेटर लगाने के लिए पंखाट जुमर लगाने के लिए देखे वहाँ जोगी गैप है इस तरीके से देखे इसको निकाला जाता है जम्मी को और इस हॉल में क्या करते है नौब जो उसका आता है और यहां पर क्या है बाहर से नौब लग जाता है तो इसलिए दिया होता है ब्लैंग है अगर आप कहेंगे आपको अगर बोड लेना हो जो समान लिखते हैं तो आपको इस तरीके से निका जाता है आपको लिखना होगा 400 सुरी चार स्विच एक सॉप्किट एक रेवी लोजर ऐसे करके लिखना होता है यह डबल फाइप चाहिए तो आपको पहले ही आपको लिखना पड़ेगा यहनिहें आपको धिया नहीं अब यह ब्लू बला जो रहा हुआ है आप यह पैसा अप्लाइगा है अब यह दिखिए प्राइन का कनेक्शन है इस स्विच में गिया है और डिरेक्ट स्विच गिया हुआ है रिगलेटर से इस तरी से देख सकते हैं अब चलिए इसको थोड़ा कर्षक देखते हैं कैसा मारा मोडलर वोर्ड में आता है उसी तरीके से इक कवर आता है इस तरीके से कितना इसलिए फिट हो गया कितना अच्छा एच दीख रहा है यह चार मोडल मेटल वक्स में ही फिट हो गया है दोस्तों देखिए एक रूम का कनेक्शन आप असानी से तीन ठोबल्व एक पंखा और एक थाइटन सोकिट है कनेक्शन कर सकते इस तरीक से यहां पर देखिए आप पावर सकुट देख सकते हैं पावर सकुट है 10 अमपियर और 20 अमपियर दोनों इसमें आपको लग जाएंगे देखिए इन्डिगेटर के साथ स्विच है तो यह हुए पावर सकुट अब दोस इस अब यूथ जरूब का दों इडिवे को लाइक किजए आप मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजएगा और एक प्रमवलाब रख दोस्तों यह दिखिए इसमें तार्थ चोटा रखना पड़ता है चार मोडल रंख कर साय जाता है इसलिए ज developments दोस्तो बहुत अन्या बाद मेर video देखने के लिए, thank you very much